मेरे मंदिर के नील चक्र को थामने के लिए तुमने अपने अष्टभुज स्वरूप को प्रकट किया। आज के बाद मेरे जगन्नाथपुरी मंदिर के उत्तरी द्वार पर तुम इसी रूप में पूजे जाओ।
प्रभु, ये भक्त तो बस आपकी भक्ति का प्यासा है, आपकी सेवा करने के लिए ललायत है। मैं वचन देता हूँ प्रभु, आज के बाद मैं यहाँ आपके मंदिर का कवच बनूंगा। किसी भी तूफान और किसी भी संकट को आपके जगन्नाथपुरी मंदिर के निकट नहीं आने दूंगा।
हनुमान, तुम्हारे हृदय में मेरे लिए इतना प्रेम, इतनी भक्ति है कि मैं रोकूंगा तो तुम तब भी नहीं रुकोगे। इसीलिए मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूं। सफल भव।
धन्यवाद प्रभु।
हनु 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 हनुमंत हठीले बैरहि मारु वज्र की कीले। ओम भीम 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 हनुमंत कपीसा। ओम हुन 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 हनु हरि उर सीसा। ओम हम हम हाक देत कपि चंचल। ओम सम सम सहज
अथवा नहीं, अब मुझे प्रभु कार्य के लिए जाना चाहिए।
प्रभु कार्य? किंतु वो तो संपन्न हो गया था ना गजानन।
नील चक्र की रक्षा तो उन्होंने कर ली थी, किंतु समुद्र को मंदिर पहुंचने से रोके बिना उनका कार्य पूर्ण नहीं हुआ था। ये हनुमान जी को भी ज्ञात था।
किंतु सागर तो अपने प्रयोजन में स्थिर थे, वो तो तीव्र गति से मंदिर की ओर बढ़ रहे थे। किंतु जब स्वयं संकट मोचन हनुमान मंदिर की रक्षा में थे तो वहां भला कैसा संकट।
जय श्री राम।
संसार में किसी भी कार्य को संपन्न करने के लिए राम नाम ही पर्याप्त है, इसलिए आप फिर आगे बढ़ने का साहस मत कीजिएगा।
प्रभु जगन्नाथ जी की।
अब समुद्र आगे नहीं बढ़ रहे हैं, तो मैं शीघ्र जाकर प्रभु की आराधना और उनके दर्शन कराता हूं।
जय श्री जगन्नाथ जी, जय श्री जगन्नाथ जी।
प्रभु जगन्नाथ जी की, प्रभु जगन्नाथ जी की, प्रभु जगन्नाथ जी की,
भक्ति भाव से दर्शन करूंगा, प्रभु का आशीर्वाद प्राप्त करूंगा और शीघ्र ही अपने स्थान पर लौट जाऊंगा।
प्रभु जगन्नाथ जी की, प्रभु जगन्नाथ जी की, प्रभु जगन्नाथ जी की।
अधिक समय मत लगाना यहाँ, पादुकाएं मूल्यवान हैं, कहीं चोरी हो गई तो?
प्रभु दर्शन में समय तो लगेगा ना। शांत रहिए और पूजा करने दीजिए।
चलो भी, अब हो गई पूजा, भीड़ भी बढ़ रही है।
विचित्र है ये भक्त, इसके मन में पादुकाओं का ही ध्यान है।
चलो अब हो गई पूजा।
शांत रहना तो आपके स्वभाव में ही नहीं है। पता नहीं किस खूंटे से गठबंधन कर दिया पिताजी ने मेरा। पूजा तक शांति से नहीं करने देते। चलिए।
पता नहीं इतनी देर में कोई और मेरी पादुकाएं पहनकर ना चला गया हो।
भगवान के मंदिर में ऐसा मोह, ये उचित नहीं। इसे तो रोकना होगा मुझे।
देखा, मेरी पादुकाएं मेरे पांव में नहीं समा रही हैं। संभवतः किसी ने चुरा लिया यहां से। ये भी नहीं है। व्यर्थ ही पूजा के समय में इतना समय नष्ट हो गया और मेरी नई पादुकाएं भी चोरी हो गई।
देखा, ये पादुकाएं मेरी नहीं हैं, संभवतः बदल दिया किसी ने इन्हें। ये भी नहीं है। शीघ्रता करने को कहा था मैंने, तुमने एक बात नहीं मानी मेरी। कोई और ले गया मेरी पादुकाएं।
वस्तुओं का कैसा मोह, आज है कल नहीं रहेगी। निर्माण मोहा जित्संग दोषा अध्यात्म नित्या विनिवृत्त कामा द्वंद्वैर्विमुक्ता सुख दुख संज्ञय गच्छन्ते मूढ़ाः पदम वयम तथा।
अर्थात जो मान और मोह से निवृत्त हो गए हैं, जिन्होंने संग दोष को जीत लिया, जो अध्यात्म में स्थित हैं, जिनकी कामनाएं मिट चुकी हैं और जो सुख दुख नामक द्वंद्वों से विमुक्त हो चुके हैं, वो उच्च पद को प्राप्त करते हैं। और वो यही संभव है। इसलिए यहां तो वो पुण्य मिलता है जो सदा साथ रहता है, जिसे कोई भी चोरी नहीं कर सकता। उसमें ध्यान लगाना चाहिए।
धन्यवाद ब्राह्मण देवता, आपने मेरी आंखें खोल दी। मुझे मेरी भूल समझ आ गई। पादुकाओं में ही ध्यान लगा रहा और इनके मोह में मैं प्रभु के दर्शन भी नहीं कर पाया।
हम अभी भीतर जाकर उचित प्रकार से दर्शन करके आते हैं।
अब मैं भी दर्शन करता हूं। तो सागर तो फिर यहां पहुंच रहे हैं। जय श्री राम। सागर जी, आप शांत और स्थिर रहिए, जिससे मैं मेरे प्रभु के दर्शन कर सकूं। धन्यवाद सागर जी।
तुम प्रभु से क्या मांग रही हो बहन?
मुझे तो महाप्रभु से मात्र एक बड़ा सा भवन चाहिए।
भवन का मैं क्या करूंगी? बहुत बड़ा भवन है मेरे पास। मुझे तो सुमित्रा जैसे मूल्यवान आभूषण चाहिए।
सुभद्रा से अच्छे आभूषण हैं मेरे पास। मुझे तो प्रभु से सिर्फ संतान चाहिए।
ये मंदिर में प्रभु के दर्शन के लिए ये आपस में वाक युद्ध के लिए आई हैं। पुजारी जी, ये प्रभु के चरणों के पुष्प है ना? तब आप मुझ पर एक कृपा कीजिए। प्रभु के आशीर्वाद के रूप में यहाँ उपस्थित सभी भक्तों पर इनकी वर्षा कर दीजिए। एक भी पुष्प यदि झोली में आ गया तो प्रभु की कृपा पाने की कामना पूरी हो जाएगी।
जय श्री जगन्नाथ।
लो, हमें तो पुष्प दिया ही नहीं भगवान ने।
हम यदि आशीर्वाद के भूखे हैं तो प्रभु भी भक्ति के भूखे हैं, और जो भक्त उनकी भक्ति की भूख को शांत करता है उन पर उनकी विशेष कृपा होती है। किंतु आपने क्या किया? आई तो थी भक्ति और दर्शन करने के लिए, और उसके स्थान पर आप अन्य बातों में उलझी रहीं। इसीलिए तो आप प्रभु की विशेष कृपा से वंचित रह गईं। कामनाओं का कोई भी अंत नहीं। यदि हम ईश्वर को कुछ कहते हैं तो हमें भी उनकी सुननी चाहिए। जब आप सब लोग प्रभु की बात ही नहीं सुन सकती तो आशीर्वाद की कामना कैसे कर सकती हैं? सागर जी तो पुनः उग्र हो रहे हैं। समुद्र जी, मैं अभी तक एक बार भी प्रभु के दर्शन नहीं कर सका। आप एक बार मेरे प्रभु के दर्शन तो करने दीजिए। वैसे ही वहां पर आने वाले यात्री मेरा ध्यान भटका रहे हैं, इसलिए आप तो शांत रहिए। इस बार प्रभु के दर्शन अवश्य करूंगा मैं।
पुजारी जी, धन बहुत है मेरे पास, उसमें से मैं आपको भी दूंगा। बस मेरे अस्वस्थ पिताजी के लिए मोक्ष के द्वार खोल दीजिए। ये कम है तो मेरे भवन आइए, मैं आपको धन से तोल दूंगा, किंतु आपको मेरे पिताजी को सरलता से मोक्ष दिलाना है।
कैसी मूर्खता है ये, धन देकर पिता के लिए मोक्ष मोल लेना चाहता है ये।
ये लीजिए पुजारी जी, स्वर्ण का अमूल्य हार है, किंतु कुछ कीजिए, मेरे पिताजी को कुछ हो उसके पहले आप प्रभु की पूजा करके इनके लिए स्वर्ग के द्वार खोल दीजिए।
जहां प्राणवायु की आवश्यकता है वहां धन का कोई लाभ नहीं। कितना भी धन दे दो, ना तो तुम अपने पिता के लिए अधिक सांस मोल ले सकते हो और ना ही उन्हें मोक्ष दिलवा सकते हो।
बस।
मोक्ष पाने का तो एक ही उपाय है, वो है भक्ति। भक्ति ही प्राणवायु है। यदि आप हृदय में भक्ति रखकर प्रभु का नाम लेंगे तो हृदय में प्राणवायु का भी संचार होगा। हरि ओम,
हरि ओम,
हरि ओम,
हरि ओम।
आप भक्ति भाव से इस शंख को बजाइए, आप स्वस्थ भी होंगे और प्राणवायु के मार्ग में कभी भी कोई कमी नहीं आएगी। आप प्रभु जगन्नाथ जी का नाम लेकर बजाइए, अवश्य बजेगा।
जय प्रभु जगन्नाथ जी।
अद्भुत, पिताजी कुशल हो गए। क्षमा करें ब्राह्मण देवता, मैं पैसों के बल पर भक्ति मोल ले रहा था।
आप मेरे नहीं, प्रभु के चरण स्पर्श करके उनसे क्षमा याचना करें। उनके दर्शन करने आए हो वत्स, और वो ही मोक्ष प्रदान कर सकते हैं। जिस प्रकार जीवित रखने वाली श्वास को मोल नहीं लिया जा सकता, वैसे ही मोक्ष प्राप्ति का कोई भी सरल मार्ग नहीं है।
महान भक्त अपनी सेवा भक्ति से नहीं चूकते। श्री राम भक्त हनुमान जी सभी भक्तों का मार्गदर्शन करने लगे, जबकि उन्हें स्वयं प्रभु का दर्शन नहीं हुआ। यही तो उनकी महानता है, जिनके सामने हम सभी नतमस्तक हैं।
और जिस प्रकार वो सभी को ज्ञान प्रदान कर रहे थे, उससे कुछ महान होने वाला था।
महाभक्त हनुमान जी ने ये सुनिश्चित कर दिया था कि उस दिन से कोई भी भक्त प्रभु के मंदिर आए तो वो बिना किसी भटकाव के सच्ची भक्ति के साथ वहां पहुंचे।
किंतु ये कैसे किया उन्होंने?
प्रभु, यहाँ तो सभी भटके हुए हैं, एक एक को समझाना तो असंभव है। अब आप ही कोई मार्ग दिखाइए। मंदिर में होने पर भी ये सभी लोग विकारों से ग्रस्त क्यों हैं? यहाँ तो इनके मन में केवल एक ही विचार होना चाहिए, प्रभु की भक्ति का। कामदेव, यहाँ जो घट रहा है तो उसके पीछे कामदेव ही हैं।
कामनाओं से मुक्ति ही सच्चे अर्थ में प्रभु का दर्शन है। व्यक्ति का मन कामनाओं से ग्रसित हो तो प्रभु मिलकर भी नहीं मिल पाते। संकट मोचन ने संकट को पहचान लिया था। उन्हें कामदेव की उपस्थिति और उसका प्रभाव स्पष्ट दिखाई दे रहा था। हनुमान जी ने ये ठान लिया कि उन्हें मंदिर के क्षेत्र को कामदेव से मुक्त करना होगा।
और अब हनुमान जी जगन्नाथ जी पुरी आने वाले सभी भक्तों को कामना रहित करने जा रहे थे।
आप जो भी कर रहे हैं कृपा करके उसको रोक दीजिए और आप यहां से प्रस्थान कर जाइए।
एक साधारण ब्राह्मण भला मुझे कैसे पहचान सकता है? ये सब क्या है? आप कौन है ब्राह्मण देवता?
श्रद्धा, भक्ति और समर्पण मंदिर के प्रांगण में केवल यही भाव होना चाहिए, किंतु ये सब कामनाओं के विकार से ग्रस्त हैं जो कदापि नहीं होना चाहिए। इसलिए आपसे आग्रह है, इस पवित्र स्थान को अपने प्रभाव से मुक्त कीजिए कामदेव।
बस, मुझे चेतावनी देने वाले आप होते कौन? मैं यहां से क्यों जाऊं? वो भी एक साधारण ब्राह्मण के कहने? कदापि नहीं।
मैं साधारण ब्राह्मण हूं या असाधारण, इसका ध्यान करने के स्थान पर आप ये सोचिए कि पुरी धाम बड़ी कठिनाइयों के बाद जगत स्थान के लिए अलौकिक से लौकिक धाम बना है। यदि यहां भी काम से ग्रस्त होकर दूषित भावनाओं के साथ भक्त यहां आएंगे तो भला प्रभु का आशीर्वाद कैसे पाएंगे?
यही तो मेरा कार्य है। किसी को अपने मन में भाव नहीं लाने हैं तो ना लाए। इसका चुनाव तो प्रत्येक व्यक्ति स्वयं कर सकता है और ईश्वर ने इसी काम के लिए मुझे रचा है। इसी प्रकार प्रकृति को आगे बढ़ाने में सहयोग देता हूं मैं।
अवश्य कामदेव, इस संसार को आपकी आवश्यकता है, किंतु प्रत्येक स्थान पर नहीं। ये तो मंदिर है, अर्थात इच्छाओं और कामनाओं से दूर।
एक ऐसा स्थान जहां केवल भगवान का वास होता है और यहाँ पर सभी का ध्यान एकमात्र ईश्वर पर ही लगना चाहिए।
तो मैंने कब किसी को रोका है? कोई अपने मन से उलझना नहीं चाहे तो ना उलझे।
ये तो आपको भी ज्ञात है, कलयुग में काम विकारों का बड़ा प्रबल प्रभाव है, इसलिए प्रभु के स्थान को छोड़कर आप कहीं और चले जाइए। यहाँ पर प्रभु के भक्तों को अपने प्रभाव से मुक्त रहने दीजिए।
किंतु मैं आपका आदेश क्यों मानूं?
आदेश नहीं, ये तो बस मेरा आपसे अनुरोध है।
किंतु मुझे तो ये अनुरोध नहीं लगता, आदेश ही लगता है। मैं आपके आदेश को नहीं मानने वाला। मैं यहीं रहूंगा, आपका जो मन में आए आप कीजिए।
आप तो मेरे लिए अन्य कोई और उपाय नहीं छोड़ रहे। मैं तो आप पर बल प्रयोग भी नहीं करना चाहता।
अच्छा, तो तुम मुझे युद्ध के लिए चुनौती देना चाहते हो? किंतु मुझे रोकना है तो वही करना होगा। अगर आपने मुझे पराजित किया तो मैं धाम छोड़ के सदैव चला जाऊं, किंतु अगर मैं अपने बाणों से आपको प्रभावित कर सका तो मैं सदैव इस धाम में वास करूंगा।
कामदेव, आप एक बार पुनः विचार कर लीजिए।
आप मुझे अपना कार्य करने से नहीं रोक सकते हनुमान जी। मैं अभी भी अपनी चुनौती पर अड़िग हूं। मेरे बाणों के प्रभाव से कोई नहीं बच सकता।
उचित है फिर, मुझे आपकी चुनौती स्वीकार है।
तो फिर प्रथम बार आप ही कीजिए हनुमान जी।
तो क्या राम भक्त हनुमान भी कामदेव को नियंत्रित नहीं कर पाए?
अभी तो युद्ध आरंभ ही हुआ था पुष्पदंत जी। राम भक्त हनुमान कामदेव के समक्ष मात्र महाबली नहीं अपितु राम भक्त हनुमान थे। अतः ये युद्ध अस्त्रों की शक्ति से नहीं, भक्ति की शक्ति से लड़ा जाने वाला था।
अब मेरी बारी है हनुमान जी। मेरे दिव्य पांच बाणों से आज तक कोई सुरक्षित बच नहीं पाया, आप भी बच नहीं पाए, और मैं सदैव इस धाम में वास करूंगा।
उत्मादन बाण, ये बाण शरीर में उत्तेजना उत्पन्न कर कामना को जागृत करता है। ये मेरे पांच बाणों में से प्रथम और अचूक बाण है, इसका कोई काट नहीं।
हर बाण का काट है प्रभु श्री राम नाम का बाण। जय श्री राम।
असंभव, अभी चार बाण शेष हैं हनुमान जी। शोषण बाण, ये वो बाण है जो शरीर में कामना को अग्रसर करता है।
जय श्री राम।
तापन बाण, आप मेरे दो बाणों को नष्ट करने में सफल हुए हनुमान जी, मगर ये मेरा तीसरा और सर्वशक्तिशाली बाण है, इसको आपकी गदा भी नहीं रोक पाएगी।
मैं आपको फिर कहता हूं, अभी भी समय है, आप लौट जाइए, नहीं तो प्रभु श्री राम का नाम लेते ही आपका ये अति बलशाली बाण भी व्यर्थ हो जाएगा। जय श्री राम।
अभी दो बाण शेष हैं हनुमान जी, अपना बचाव कीजिए। सम्मोहन बाण,
जहां प्रभु श्री राम का नाम वहां गदा का क्या काम। जय श्री राम।
स्तंभन बाण, ये बाण छोड़ते ही आप स्तंभित हो जाएंगे, फिर अपने मुख से आप प्रभु श्री राम जी का नाम भी नहीं ले पाएंगे।
अब मेरे सर्वशक्तिशाली काम बंध से आप स्वयं को नहीं बचा सकते।
देखा हनुमान जी, आप मेरे स्तंभन में आ ही गए।
जय श्री राम, जय श्री राम।
मेरे सभी बाणों को आपने नष्ट कर दिया हनुमान जी, ऐसा तो आज से पहले कभी नहीं हुआ था।
आज से पहले और आज के बाद, भूत में भी, वर्तमान में भी और भविष्य में भी, जहां हनुमान है वहीं प्रभु श्री राम का नाम है। भक्त हनुमान को प्रभु श्री राम का नाम लेने से कोई भी नहीं रोक सकता। कामदेव, आपके सभी बाण तो नष्ट हो गए कामदेव, किंतु अभी मेरे सभी बाण सुरक्षित हैं, क्योंकि मेरे तो रोम रोम में प्रभु श्री राम का वास है।
श्री राम सीता राम सीता राम सीता राम राम।
आपने सर्वथा उचित कहा हनुमान जी, मुझसे भूल हो गई। मैं भूल गया था कि भक्ति भाव से बड़ा कोई भाव नहीं।
एक भक्त को मंदिर में भक्ति के अतिरिक्त और किसी भाव के साथ नहीं जाना चाहिए।
मुझे क्षमा कर दीजिए। मैं वचन देता हूं कि मैं आज के बाद इस धाम में कभी लौट के नहीं आऊं, और जो भक्त आपकी पूजा करेगा मैं सदा के लिए उन्हें किसी भी स्थान पर अपने प्रभाव से मुक्त कर दूंगा।
प्रभु जगन्नाथ जी की, प्रभु जगन्नाथ जी की, प्रभु जगन्नाथ जी की।
ये मेरे मन में किस प्रकार का भाव आ रहा था? मैं तो यहाँ प्रभु दर्शन के लिए आया हूँ।
प्रभु जगन्नाथ जी की।
अब प्रभु दर्शन के लिए जो भी यहाँ आएंगे, काम विकारों से मुक्त होकर आएंगे, भक्ति के पावन भाव से ओतप्रोत होकर आएंगे और उनके मुख पर प्रभु का नाम होगा। मुझे सागर जी को रोकने फिर जाना होगा। जय श्री राम, जय जगन्नाथ।
अब मैं पीछे मुड़कर ही नहीं देखूंगा, अन्यथा फिर मुझे प्रभु के दर्शन की प्रबल इच्छा होगी। मैं प्रभु के मंदिर जाने से स्वयं को रोक नहीं सकूंगा।
प्रभु जगन्नाथ जी की जय। प्रभु जगन्नाथ जी की जय। प्रभु जगन्नाथ जी की।
प्रभु, इस भक्त का मन नहीं मानता। रह रहकर आपके दर्शन करने की इच्छा से विचलित हो रहा हूं मैं, और इधर ये समुद्र जी जो हैं वो अवसर मिलते ही तूफान खड़ा कर देते हैं। तो प्रभु, इस बार मेरे स्थान पर आप ही आ जाइए और इस भक्त को दर्शन प्रदान करके तृप्त कर दीजिए प्रभु। प्रभु, प्रभु मुझे दर्शन दीजिए, दर्शन दीजिए मुझे प्रभु। प्रभु, प्रभु मुझे दर्शन दीजिए, दर्शन दीजिए मुझे प्रभु। प्रभु, ये मेरे कर्तव्य के लिए आवश्यक है। प्रभु, आप अपने इस भक्त की ये छोटी सी इच्छा तो पूर्ण कर दीजिए।
भगवान कभी अपने सच्चे भक्त की गुहार को नहीं टाल सकते। उचित है, तुम जैसा चाहते हो मैं वैसा ही करूंगा। किंतु महाबली हनुमान को कोई बेड़ी कैसे बांध सकती है?
प्रभु, यदि आप बंधन में बांधेंगे तो एक साधारण सा धागा ही पर्याप्त है। बस आप प्रभु उस पर राम नाम लिख दीजिए।
धन्यवाद प्रभु।
भक्त हनुमान, तुम्हारे लिए तो प्रभु कार्य ही सर्वोपरि है, तो मैं तुम्हें वरदान देता हूं, तुम सदा मेरे हृदय में रहोगे और उसके साथ जगन्नाथ मंदिर के प्रत्येक कण में वास करोगे। तुम्हारे इस रूप को बेड़ी हनुमान के नाम से जाना जाएगा। तुम्हारे इस रूप को बेड़ी हनुमान के नाम से जाना जाएगा। तुम्हारे दर्शन के बिना किसी भी भक्त की जगन्नाथपुरी धाम की यात्रा पूर्ण नहीं होगी, और जो भी यहाँ तुम्हारी पूजा करेगा उसके जीवन के सभी संकट दूर हो जाएंगे।
धन्यवाद प्रभु, प्रभु धन्यवाद। प्रभु, किंतु मुझे आपसे कुछ और भी चाहिए। यदि आपकी आज्ञा हो तो मैं मांग लूं? प्रभु, समुद्रदेव बार बार आगे बढ़कर आपके पावन चरणों को ही स्पर्श करने का प्रयास कर रहे हैं। प्रभु, आप इनकी इच्छा पूर्ण करने की कृपा करें।
प्रणाम प्रभु।
कल्याण हो समुद्रदेव। मैं घोषणा करता हूं, संपूर्ण पुरी धाम मेरा ही है, इसलिए यदि कोई मेरे मंदिर तक ना भी पहुंच सके तो भी यहाँ आपके तट की मिट्टी के स्पर्श मात्र से वो मेरा आशीष प्राप्त कर सकता है। इस मिट्टी का स्पर्श मेरे चरण स्पर्श के समान ही होगा।
धन्य हो गया प्रभु, आज मैं धन्य हो गया।
तो ये थी बेड़ी हनुमान की कथा, अर्थात राम भक्त हनुमान की निस्वार्थ और निश्चल भक्ति की कथा, जिससे प्रमाणित होता है महावीर महाबली हनुमान जी के अपार बल का आधार। शारीरिक बल से अधिक उनकी भक्ति है। इसलिए यदि कोई कभी उन्हें रोक सकता है तो वो है एकमात्र प्रभु श्री राम के नाम का बल।
अद्भुत माता, इसीलिए भक्त शिरोमणि है, महान भक्त महाबली हनुमान।
हाँ पुत्र, किंतु हनुमान जी का कार्य अभी संपन्न नहीं हुआ था। बेड़ियों में बंध कर हनुमान जी सागर को रोकने के लिए अवश्य खड़े थे, किंतु अभी एक महत्वपूर्ण कार्य करना शेष था।
किंतु अन्य महत्वपूर्ण कार्य क्या था माता? सागर ने तो मंदिर की ओर बढ़ना रोक दिया था ना?
सागर तरंगों का प्रवाह रुका था, तूफान थमा था, किंतु कुछ और भी था जो प्रभु श्री जगन्नाथ को कष्ट पहुंचा रहा था और उसे भी रुकना ही था, किंतु प्रभु स्वयं भी ऐसा नहीं कर पा रहे थे।
प्रभु नहीं कर पा रहे थे?
हाँ भैया, और एक रात उनकी दुविधा और बढ़ी। उसी रात स्वयं देवर्षि नारद भी जगन्नाथ जी पुरी के मंदिर पधारे थे।
श्रीमन हरि नारायण नारायण, लक्ष्मी नारायण, हनुमान जी,
समुद्रदेव, आप कितना भी प्रयास क्यों ना कर लें, किंतु मैं तो यहीं पर खड़ा रहूंगा। ना स्वयं यहां से हटूंगा और ना आपको आगे बढ़ने दूंगा।
जगन्नाथ जी प्रभु की जय हो।
प्रणाम देवर्षि नारद।
मेरा भी प्रणाम स्वीकार कीजिए अंजनी नंदन हनुमान जी। भगवान के प्रति आपकी इस सेवा भाव को देखकर कभी कभी मेरे मन में ईर्ष्या के भाव प्रकट हो जाते हैं हनुमान जी। मैं तो केवल प्रभु का नाम जाप भर कर सकता हूँ, किंतु प्रभु की सेवा का अवसर तो केवल आप ही को प्राप्त होता है हनुमान जी। और प्रभु के प्रति आपकी भक्ति का क्या कहूँ, देखिए ना, प्रभु की सेवा के लिए आपने अपने आप को बांध दिया है। नमन है आपकी भक्ति को, आपके त्याग को।
इसमें त्याग कैसा देवर्षि? प्रभु की सेवा तो मेरे लिए परमानंद है, वही तो मेरे जीवन का उद्देश्य है, वही तो मेरे लिए परम सुख है।
देवर्षि नारद, किंतु आप यहाँ इतनी रात्रि में?
हनुमान जी, आप तो जानते हैं कि प्रभु का ये धाम मेरे हृदय के अत्यंत निकट है और सदा मैं प्रभु के दर्शन के लिए व्याकुल रहता हूँ। इसीलिए सदा के समान आज भी मुझसे रहा नहीं गया और प्रभु के दर्शन के लिए रात्रि को ही आ गया।
नारद जी, किंतु ये तो प्रभु के विश्राम का समय है।
जानता हूं, आप व्याकुल ना होइए। प्रभु और आपके लिए मैं कठिनाइयां प्रस्तुत नहीं करूंगा। रात्रि भर मंदिर के बाहर प्रतीक्षा करूंगा और फिर भोर में उनके प्रथम दर्शन प्राप्त करूंगा, तृप्त हो जाऊंगा और चला जाऊंगा। नारायण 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 नारायण। प्रभु श्री जगन्नाथ जी को मेरा प्रणाम। श्रीमन हरि नारायण नारायण। श्रीमन हरि ना कैसी ध्वनि है ये? कहां से आ रही है ये ध्वनि? कदाचित भीतर से। नारायण नारायण, ये किसकी परछाप है? इस समय जब प्रभु भीतर विश्राम कर रहे हैं और मैं स्वयं उनका महान भक्त बाहर खड़ा हूं ताकि प्रभु के विश्राम में कोई क्षति ना आए, और भीतर कोई है जो प्रभु के विश्राम में, ऐसा दुस्साहस कौन कर सकता है? भीतर जाके देखना होगा। भीतर जाऊंगा यदि प्रभु, प्रभु मुझे क्षमा कीजिए, मैं भीतर आ रहा हूं प्रभु। नारायण नारायण। प्रणाम। प्र...
बहन सुभद्रा और भैया बलभद्र सो रहे हैं, उनकी निद्रा भंग नहीं होनी चाहिए, अन्यथा दाऊ का क्रोध तो आप जानते ही हैं।
हाँ, वो तो मैं जानता हूं, किंतु मैं ये जान नहीं पाया कि आपका विश्राम का समय है और आप ऐसे टहल क्यों रहे हैं?
क्या बताऊं, लंबी कथा है और बहुत बड़ी व्यथा है।
जगत के नाथ को व्यथा, संसार की पीड़ा हरने वाले, ये कैसे संभव है? प्रभु, मैं तो आपका अनन्य भक्त हूं, आप मुझसे तो कह ही सकते हैं।
तो कान लगाकर सुनने का प्रयास कीजिए। क्या हुआ, कुछ सुना?
कहाँ, सागर तरंगों की ध्वनि इतनी तीव्र है कि कुछ सुनाई नहीं दे रहा।
अब समझ में आया कि मैं क्यों नहीं सो रहा। दिन भर के क्रियाकलाप के बाद जब मैं विश्राम करने जाता हूं तो सागर की तरंगों की यह ध्वनि मुझे सोने ही नहीं देती। इतना ही नहीं, देवी लक्ष्मी के साथ शांति से बैठने का अवसर भी प्राप्त नहीं होता मुझे। आज तक तो मैं धीरज रख के ये सब सहता रहा, किंतु आज लगता है मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। चिंता मत कीजिए देवी, ये तो केवल सागर की तरंगों की ध्वनि है। आपके पिताजी समुद्र देव कदाचित विश्राम शब्द से परिचित ही नहीं है, इसीलिए तो रात में भी गतिशील रहते हैं।
हाँ स्वामी, तरंगों की ध्वनि सुन ऐसा लगता है जैसे वो यही है, हमारे निकट। आइए कहीं और बैठते हैं। स्वामी इस स्वर से विचलित हो रहे हैं।
रात्रि में विश्राम के समय भी समुद्र देव विश्राम के साथ अपनी नासिका को विश्राम ही नहीं दे रहे।
आइए देवी, कहीं और चलते हैं। मंदिर के प्रांगण में सागर से सबसे दूर है ये स्थान। कदाचित आपको आपके पिताश्री समुद्रदेव की उपस्थिति का आभास नहीं होगा यहां। लगता है समुद्रदेव ने ठान ही लिया है, कुछ पल के लिए भी इस दिव्य शांति का अनुभव नहीं करने देंगे। देवी, मेरा ये अर्थ नहीं था।
नहीं स्वामी, इस समय आपके कुछ भी कहने का कोई अर्थ नहीं।
ये भूल हुई है मुझसे।
किंतु प्रभु, इसका समाधान तो सरल है। आप प्रभु हैं, आप स्वयं जा सकते हैं समुद्र देवता के पास और कह सकते हैं उनसे, सागर तरंगों की ध्वनि को मध्यम कर दे।
जिसका जैसा स्वभाव है उसे उसके विपरीत जाने के लिए मैं कैसे कह सकता हूं, और वो भी जब वो मेरे ससुर श्री हो। और अब तो मैंने अपनी अर्धांगिनी को भी रुष्ट कर दिया है। इस समय मुझे अपनी नहीं अपितु उनकी चिंता है। वो क्या सोच रही होंगी, क्या क्या उनका रोष घटा होगा?
प्रभु ने क्या कहा मुझे उसकी चिंता नहीं, मुझे तो प्रभु की चिंता है।
और प्रभु इसलिए व्यथित है क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि उनके शब्दों से आपके मन को ठेस पहुंची है।
उनके शब्दों से नहीं देवर्षि, मैं तो इस बात से आहत हूं कि प्रतिदिन यही होता है। मंदिर में हमें एकांत नहीं मिलता क्योंकि वहां दाऊ भी हैं। मंदिर के बाहर आते ही लगता है पिताजी समुद्र देव हमारे साथ ही हैं। उनके स्वर के कारण तो प्रभु एक पल के लिए भी नहीं सो पाते।
प्रभु, क्या मैं आपकी कोई सहायता कर सकता हूं?
आप जाइए देवर्षि नारद, विश्राम कर लीजिए।
किंतु प्रभु,
जिस कार्य को करने में हम अक्षम हैं उसमें आप चाहकर भी क्या कर सकते हैं देवर्षि नारद? आप जाइए, विश्राम कीजिए।
प्रणाम माते।
सत्य, इतनी ध्वनि में प्रभु कैसे सो पाएंगे? कुछ तो उपाय करना होगा, किंतु इस व्याकुल मन के स्पंदन को कैसे रोकूं? प्रभु की इस व्यथा को कैसे रोकूं? यदि मैं महाबली हनुमान होता तो अपनी एक ही हुंकार से जैसे उनके तरंगों को रोका था, वैसे ही सागर देव को शांत कर देता। किंतु यह सत्य है कि मैं अन्य और तो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन एक बार हनुमान जी के कान में प्रभु की व्यथा पड़ी तो कोई और ही कथा बनेगी, क्योंकि हनुमान जी भी अपने प्रिय प्रभु की व्यथा हरे बिना नहीं रहेंगे। नारायण नारायण।
क्या हुआ देवर्षि, आप किस विचार में ऐसे शांत खड़े हैं? आप तो प्रतीक्षा करने वाले थे ना भोर में प्रभु दर्शन के लिए?
प्रभु के दर्शन तो मुझे अभी हो गए महाबली हनुमान।
किंतु ये तो प्रभु के विश्राम का समय है, तो क्या प्रभु अभी तक सोए नहीं? देवर्षि, क्या कारण है इसका? उन्हें कुछ आवश्यकता है क्या?
हे महाबली हनुमान, आप यहाँ बेड़ियों में बंधे हुए हैं, किंतु इसका कोई अर्थ नहीं, कोई लाभ नहीं। मेरे अनुसार तो आपका ये त्याग व्यर्थ है।
व्यर्थ है? कैसे देवर्षि? आप जो कहना चाहते हैं स्पष्ट कहिए।
भक्त यहाँ कष्ट में है, आप वहाँ बेड़ियों में जकड़े हुए हैं, और वहाँ हमारे प्रभु जी ना लक्ष्मी जी के साथ समय बिता पा रहे हैं और ना ही विश्राम कर पा रहे हैं।
कौन है प्रभु की इस व्यथा का कारण? कौन कर रहा है अशांत उन्हें?
आप भली भांति जानते हैं उन्हें, समुद्र देवता, जिन्हें रोकने के लिए आप यहाँ पे खड़े हैं।
किंतु सागर जी को तो मैं मंदिर के निकट भी नहीं आने दे रहा हूं।
सत्य है, सागर मंदिर के निकट तो नहीं आ रहा है, किंतु उनकी ध्वनि मंदिर के निकट भी आ चुकी है और विष्णु भगवान के कान के निकट भी, और उसी ध्वनि के कारण प्रभु विश्राम नहीं कर पा रहे।
मुझे विश्वास है हनुमान जी के इस समस्या का भी हल आप अवश्य निकालेंगे, क्योंकि ये भी तो प्रभु का कार्य ही है ना।
प्रभु का कष्ट तो मैं नहीं देख सकता, परंतु मैं तो यहां बंधन में हूं। यहां खड़े खड़े मैं क्या कर सकता हूं? देवर्षि,
हनुमान जी तो उन उन बेड़ियों में बंधे थे जिस पर प्रभु श्री राम का नाम लिखा था, इसलिए हनुमान जी वही स्थिर रहने पर विवश थे। अर्थात देवर्षि उन्हें बस और विचलित कर गए थे।
प्रभु कार्य जब सामने हो तो भक्त हनुमान को और कुछ दिखाई नहीं देता। फिर वो सब बाधाओं को मिटाने का उपाय ढूंढ लेते हैं और प्रभु का कार्य अवश्य पूर्ण करते हैं।
समुद्र देव तो मंदिर के निकट नहीं आ रहे हैं, लेकिन उनकी ध्वनि जो है वो तो मंदिर के निकट भी आई है और प्रभु के कान के निकट भी आ चुकी है। और यही तो कारण है कि प्रभु विश्राम नहीं कर पा रहे। मुझे ज्ञात था कि हनुमान जी अवश्य कोई ना कोई हल निकालेंगे।
हे महाबली हनुमान, अब आप मुझसे क्रोधित क्यों हैं? आपके कहने पर मैंने प्रभु की धरती के स्पर्श से स्वयं को संतुष्ट कर लिया है। अब तो मुझे पीछे मत धकेलिए। मेरे आदेश पर तरंगे भी उतनी शांत हैं जितना उनके लिए संभव है।
किंतु उनकी ध्वनि वो तो शांत नहीं है ना? वो ध्वनि तरंगें मेरे प्रभु तक पहुंचकर उनके विश्राम में बाधा बन रही हैं। प्रभु को निद्रा आ सके इसलिए आपकी तरंगों को, उसकी ध्वनि को मध्यम होना अनिवार्य है समुद्रदेव।
क्षमा करें प्रभु, यह संभव है। ध्वनि के आने जाने के माध्यम तो पवन हैं, जो मेरे नियंत्रण से बाहर हैं। संभव है पवन देव आपकी सहायता कर सकें।
किंतु हनुमान जी तो स्वयं पवन पुत्र हैं, तो उन्होंने क्या किया प्रभु?
फिर पवन पुत्र ने स्वयं पवन देव का आवाहन किया।
प्रणाम वायुदेव।
मुझे आपकी सहायता की आवश्यकता है।
कहो पुत्र, कैसी सहायता चाहिए तुम्हें?
आपके माध्यम से प्रभु तक पहुंचने वाले सागर तरंगों की ध्वनि प्रभु के विश्राम में बाधा डाल रही है। आप इस ध्वनि को मंदिर प्रांगण में जाने से रोकिए। श्री मंदिर की सीमा मेघनाथ प्राचीर के आगे मत जाने दीजिए।
क्षमा चाहता हूं पुत्र, मैं इसमें आपकी सहायता नहीं कर सकता। वायु तो बस ध्वनि का माध्यम है और ये तो वायु का स्वभाव है जो स्वयं प्रभु ने निर्धारित किया है, उसे भला मैं कैसे बदल सकता हूं? किंतु जहां निर्वात होता है वहां ध्वनि का कोई भी प्रसारण नहीं होता पुत्र। यदि तुम मंदिर की सीमा में निर्वात की स्थिति उत्पन्न कर दो तो सागर की ध्वनि भी प्रभु के कानों तक नहीं पहुंचेगी।
मैं उसका प्रयास कर सकता था, किंतु इन बेड़ियों में बंधा हुआ मैं क्या कर सकता हूं?
पुत्र, ये बेड़ियां तो तुमने स्वयं बंधवाई हैं और प्रभु श्री राम के नाम की बेड़ियों को तोड़कर तुम बाहर भी नहीं आ पाओगे, ये मुझे ज्ञात है। किंतु जहां प्रभु कार्य है वहां कोई भी बाधा तुम्हें नहीं रोक सकती, ये भी ज्ञात है मुझे।
स्वस्ति ध्यावा पृथिवी सुचेतुना।
हनुमान जी, कोई उपाय तो सोचिए। मुझे विश्वास है हनुमान जी के इस समस्या का भी हल आप अवश्य निकालेंगे, क्योंकि ये भी तो प्रभु का कार्य ही है ना।
और प्रभु श्री राम के नाम की बेड़ियों को तोड़कर तुम बाहर भी नहीं आ पाओगे, ये मुझे ज्ञात है। किंतु जहां प्रभु कार्य है वहां कोई भी बाधा तुम्हें नहीं रोक सकती, ये भी ज्ञात है मुझे।
तुम सदा मेरे हृदय में रहोगे और उसके साथ जगन्नाथ मंदिर के प्रत्येक कण में वास करोगे। जगन्नाथ मंदिर के प्रत्येक कण में वास करोगे।
श्री राम सीता राम सीता राम सीता राम राम। वीर है रघुवीर है रणधीर मेरे राम है। दीन बंधु कंज लोचन कोटि उनके नाम है। श्री राम सीता राम सीता राम सीता राम राम।
जैसा कि प्रभु ने हनुमान जी से कहा था, मंदिर के कण कण में तुम्हारा वास है। ये स्मरण करते ही हनुमान जी मंदिर के कण कण से प्रकट होने लगे और संपूर्ण मंदिर परिसर में कोलाहल के विरुद्ध निर्वात का निर्माण कर दिया।
धर्म के पर्याय हैं, ब्रह्मांड के भरतार हैं। राम सीता राम सीता राम सीता राम राम। राम सीता राम सीता राम सीता राम राम। श्री राम भक्त कृपाल हैं, वो पापियों के काल हैं। श्री राम भक्त कृपाल है, वो पापियों के काल हैं। सर्वशक्तिमान दीनानाथ दीन दयाल हैं। राम सीता राम सीता राम सीता राम।
अद्भुत।
जय श्री राम, जय जगन्नाथ, जय श्री राम, जय जगन्नाथ।